जब टूरिष्ट की जीप में अचानक से घुसाया चीता और लोगों की छूट गए पसीने जाने क्या है पूरा मामला क्या हो अगर आप जंगल सफारी पर निकले हो और अचानक से कोई चीता आपके कार के अंदर आ जाए तो क्या होगा बेशक डर के मारे आपकी सांसे थम जाएंगी हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि एक ऐसी ही घटना तंजानिया के गोल कोप सेरेंगेटी नेशनल पार्क में घटी जब जानवरों की फोटो लेने आये सैलानियों की जीप के अंदर एक चीता घुसाया और सैलानियों की सांसे रुख सी गई थी जब चीता जीप के अंदर घुसा तब अंदर बैठे लोग बाहर के चीतों को देख रहे थे तभी अचानक से एक चीता अंदर आ गया और ये पूरी घटना सेलफी कैमरे में रिकार्ड हो गई चीते के जीप के अंदर घुसने से टूरिष्ट गाइड समेट सभी सैलानी दहशत में आ गएं और चीते को जीप के अंदर देखकर सैलानियों की हालत एकदम बैड हो गई थी उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो करे तो करे क्या लेकिन टूरिष्ट गाइड ने कहा कि अगर आप सभी अपनी सांसों को बिल्कुल धीमे से लेंगे तो चीते को हमसे किसी तरह का खत्रा मैसूस नहीं होगा और वो हमला नहीं करेगा तूरिष्ट गाइड की बात मानकर सभी सैलानी बीना घबराए शांती से बैठे रहें फिर कुछ समय बाद चीता सैलानियों को बीना किसी तरह का नुकसान पहुचाए जीब से बाहर चला गया चीते के बाहर जाने के बाद सभी सैलानियों ने राहत की सांस ली सैलानी बिटोस हेस ने बताया कि वह अपल बहुत खतरनाक था उन्होंने बताया कि जीवन में इतना ज्यादा डर पहली बार लगा है जब जीता पीछे की सीट पर सिर्फ एक फीट की दूरी पर था उन्होंने इस घटना को अपने सेलफी कैमरे से वीडियो रिकार्ड कर लिया दोस्तों अगर आप भी जंगल सफारी पर जाने की सोच रहे हैं तो थोड़ा सावधान रहिएगा क्योंकि जंगल में कौन सा जानवर कब किदर से आ जाए दोस्तों आज की यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएए साथी वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को जितना हो सके शेयर कीजिए फेस्बूक पर वाटसब पर आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक इस वीडियो के अंतक बने रहने के लिए धन्यवाद